धर्दी मौन में चली गई है मौन ये शब्द हमें बहुत डराता है हम इस शब्द से बहुत दूर भागते हैं मौन की स्थिती में जाने से हम डरते हैं ऐसा क्यूं है? जबकि मौन ही हमारा असल सुभाव है जिस वक्त हम अपनी मा के पेट में होते हैं मा के गर्भ में हम मौन की स्थिती में होते हैं यही हमारा वास्तविक सुभाव है तो फिर हम इस से क्यों इतना डरते हैं? हम ठहरने से क्यों डरते हैं? मा के गर्भ में मौन में ही सारी सनरचना, सारा क्रियेशन होता है यानि कि जो भी creation है वो इसी स्थिती में घटता है इसी state में होता है तो समझें कि जो मौन है वही आपकी वास्तविक स्थिती है वही आपका स्वभाव है अगर आप इससे दूर चले जाएंगे तो आप खुद से दूर चले जाएंगे मौन ही ईश्वर की भाषा है जब हम ध्यान करते हैं तो हम मौन होते हैं मौन में ही हम आत्मग्यान को रिसीव करने लगते हैं जिस तरह से आपका मॉबाइल फोन अगर आप उसका इंटरनेट डेटा आफ करके रखें तो आपको कोई फाइल नहीं मिलेगी आप रिसीव नहीं कर पाएंगे अपने मेसेजस को फाइल्स को जिस वक्त आप उसका इंटरनेट डेटा आउन करते हैं आप सारी फाइल्स रिसीव करने लगते हैं तो यह उतना ही आसान है समझना जब हम मौन में होते हैं हम ध्यान में होते हैं तो हम ज्ञान में होते हैं, ज्ञान से ही clarity मिलती है, जब मन स्थिर होता है, तो सारा creation वहीं घटता है, तो समझें कि धर्ती इस वक्त मौन में हैं, धर्ती इस वक्त ध्यान में हैं, यानि कि आगे कुछ बहुत ही अच्छा create होने जा रहा है, ये जो भी घटना घट रही है, इसमें हम अपने आपको मौन की स्थिती से connect करें, मौन की जो state है, जो silence है, जो peace है, उससे connect करें, ये धर्ती की तरफ से एक message है, कि हम भी उससे connect हो जाएं, उसका साथ दें, तो समझें इस बात को, समझें इस message को, कि कुछ create होने जा रहा है, healing चल रही है, सफाई चल रही है, सारी चीजें मौन में ही घटती हैं, तो अपने inner self से connect करें, inner self से आप तभी connect कर सकते हैं, जब आप मौन हो जाएं, आप चुप हो जाएं, जिस तरह से हमारा lifestyle है, हमारी जीवन शैली है, हम भागते हैं, दौडते हैं, सिर्फ हम struggle की स्थिती में ही होते हैं, ऐसा बहुत कम होता है, जहाँ पे कि हम receive कर रहे होते हैं, हमारा data off है, तो जरूरत है कि हम अपने data को switch on करें, मौन में जाके, तो यह एक बहुत ही अच्छा अफसर है, बहुत अच्छी opportunity हम सब के लिए, कि हम, यह जो दिन हमें मिले हैं, जहाँ पे कुछ लोग बड़े ही परेशान हैं, क्योंकि उन्हें लग रहा है कि सारी दुनिया रुक्सी गई है, पर समझें, कि यह जो दुनिया रुकी है, यह जो पृत्वी अपने आपको balance कर रही है, यह आपको यही message दे रही है, कि आप भी, मौन में चले जाएं, और अर्थ की जो real vibration है, उससे align हो जाएं, उससे connect करें, अपने आप से connect करें, क्योंकि सारा जो खजाना होता है, वो समंद्र की गहराई में ही होता है, तो अपने अंदर की गहराई में उतरें, अपने मन की गहराई में उतरें, मौन में जाएं, क्योंकि वहीं आपका true self है, अपने आप से connect करें, इस पूरे सिनारियो को एक बेहद ही अच्छी opportunity समझें, मौन में जाएं, मौन से connect करें, तो इतना सा ही message है, कि कुछ देर के लिए शान्थ हो जाएं, मौन में चले जाएं,